असलाम लेकुम नाजरीन नाजरीन आज मैं आपको एक एफट के बारे में बताने जा रहा हूं जिसका नाम है ब्लाक एफट जो इस वक्त कपास पर जोर शोर से लगा हुआ है इसे अगर कंट्रोर ना किया गया तो यह बहुत ज्यादा कपास कर लास कर जाएगा यह आप सकते हैं तो इसके उपर आप मौस्पीलान एक दोई है वो इप्लाई करें उसका बहुत अच्छा रिजल्टा आ रहा है मैंने प्लाई किया एक फिल्ड के उपर इंशाल्ला एक दो दिन तक उसका रिजल्ट जाब आ जाएगा तो मैं फिर उसकी भी आपको वीडियो बना कर संद करऊंगा या देख सकते हैं यह ब्लैक अफेल लगाओ है सुस्त तुत का देला अगर इसे कंट्रोल ना चाहिए तो यह बहुत जादा जाए ना कउस्पास पर ना यह देख सकते हैं इन रिस्टा लाइट सैंस का यह प्रोड़क्त है जिसका नाम है मौस पीलान यह प्राइब आपको पिक्चर बनाकर एसकी वीडियो बना ना ? इस देख सकते हैं यह देखें यह कपास के बहुत शदीड किसम लगा हुआ है कि यह क्यूंकि यह राश्त चुचता है तो इसी वजासे यह पतीज्वाइब जो इसके शूकड रहे है और यह फाल के ऊपर नायज पते जेदा तक जिसके वज़ाए पते श्रेंग हो रहे हैं याद देख सकते हैं अगर इसको कंट्रोल ना किया गया तो यह बहुत ज्यादा कपास का नुफसान कर जाएगा याद देख सकते हैं कुंकर टंप्रेचर लो ना कोछ बारशें वगर रहुए इसकी वज़ए से यह आ गया और कपास के अपर आद बहुत ज्यादा हम लागा रहा है इसलिए इसको कंट्रोल करना बहुत जरूरी है इसे आप कंट्रोल लाजमी करें ठीक नाजरी तो इन्शाल्ला मैं जब स्प्रेय का रिजाल्ट आ जाएगा तो आपको और वीडियो बना कर सेंट करूँगा ते लेकिन आप जो है ना इसके उपर स्प्रेय लाजमी करें बनना ये बहुत ज़्यदा फैल जागा और ये फैलता बहुत जल्दी है ठीक नाजरी ओक जी अल्ला आफ़े